मेरा नाम Piet Sabbe है। मैं यूरोपियन मूल का हूँ। मैं 1990 से उत्तर Ecuador में रह रहा हूँ। मेरे पास 40 एकड़ का एक छोटा सा खेत है और मैं शुरू से ही इकोसिस्टम में सुधार के लिए समर्पित रहा हूँ। 1990 में मैंने अपने लिए एक बंजर ज़मीन खरीदी और आज मैं उस ज़मीन पर वनस्पतियों को दोबारा उगा पाया हूँ, जैविक विविधता को दोबारा ला पाया हूँ। आज मेरे पास एक फलता फूलता जंगल है।
Restaurar, regenerar vegetación, eh, restablecer biodiversidad. Hoy en este momento tengo un bosque en formación,
जिन देशों और क्षेत्रों में खड़ी ढलान और लहरदार ज़मीनें हैं, वहाँ हवा और बरसात के कारण कटाव की एक बड़ी समस्या है। ये ज़मीन की ऊपरी उपजाऊ सतह को हटा देता है। इस कटाव को रोकने के लिए हमारे पास एक अद्भुत पौधा है, खस की घास। ये मूलतः भारत में पाया जाता है। ये एक जीवाणु रहित पौधा है जो उपजाऊ बीज नहीं बनाता और इसलिए किसी और फसल के लिए नुकसानदेह नहीं है। और जब एक लाइन से इसे लगाते हैं तो ये बड़ा होकर एक मजबूत बाड़ा बन जाता है। हम कई सारी बाड़े की पंक्तियों को थोड़ी थोड़ी दूर में ढलान पर लगाते हैं तो ये बरसात के पानी के तेज़ बहाव को रोकता है और बहाव को फैला देता है, इसलिए उपजाऊ मिट्टी का कटाव रुक जाता है। और दूसरी अच्छी बात है कि हर बाड़े की पंक्ति के पीछे जैविक कूड़ा और कीचड़ इकट्ठा होकर एक बांध की तरह बन जाता है जो और जैविक पदार्थों को रोकता है। मिट्टी की नमी भी बढ़ जाती है क्योंकि अब बरसात का पानी रुक रुक कर पहाड़ी से नीचे नदी में मिलता है। खस की घास के पीछे फंसा पानी ज़्यादा अच्छे तरीके से ज़मीन में रिसता है। मिट्टी की नमी और ज़्यादा समान रूप से बनी रहती है।
terreno húmedo.
खस की घास निर्जीव ज़मीन को दोबारा स्वस्थ बनाने के लिए एक अद्भुत पौधा है। इसलिए फसल और दूसरे पेड़ लगाने से पहले खस की घास को पंक्तियों में लगाया जाता है। उसके बाद पेड़ या फसलें उन खस की घास की पंक्तियों के बीच में लगाई जा सकती हैं। खस की घास की जड़ें सीधे नीचे बढ़ती हैं, उनका किसी और पौधे के साथ कोई मुकाबला नहीं है क्योंकि जड़ें सीधे नीचे बढ़ती हैं। खस की घास की एक प्रमुख विशेषता है कि इसकी जड़ें तीन से साढ़े चार मीटर तक ज़मीन के नीचे जाती हैं और खस की घास इतनी गहराई से भी खनिज पदार्थों को सोख लेता है। ये इन खनिज पदार्थों को जड़ों से पत्तियों तक ले जाता है और जब ये पत्तियां ज़मीन पर गिरती हैं या काट कर डाल दी जाती हैं तो ये खनिज पदार्थ मिट्टी की ऊपरी सतह को मिल जाते हैं।
खस की जड़ों का ढेर सूक्ष्म जीवों की वृद्धि के लिए एक माध्यम प्रदान करता है। खस की जड़ें जमीन को छेददार और लचीली बना देती हैं। खस की जड़ें सूक्ष्म जीवों और सहजीवी फफूंद को पनपने के लिए एक अच्छा वातावरण देती हैं। खस की घास का एक और महत्वपूर्ण योगदान जमीन को ढकने में है। खस की घास को साल में तीन से चार बार काटा जा सकता है और पेड़ों और फसलों के आसपास की मिट्टी को पतवार की तरह ढकने के काम में लिया जा सकता है। इस तरीके से हम मिट्टी को सूर्य से सुरक्षित करते हैं और पौधों को जैविक पदार्थ भी देते हैं। मैंने पाया है कि यदि खस की घास को पौधों के तल में रख दें तो एक से दो सेंटीमीटर की अच्छी मिट्टी हर साल बन जाती है। खस की घास को पंक्तियों में लगाने पर अपने आप ही सीढ़ीदार खेत बन जाते हैं और हमें हाथ से बनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। इस प्रक्रिया को प्रेरित सीढ़ीदार खेती कहते हैं। समय के साथ एक लहरदार रेखाचित्र परिदृश्य पर उभरता है। वो सभी लोग जो अपनी ज़मीन को फिर से उपजाऊ बनाना चाहते हैं, मैं खस की घास की बहुत सिफारिश करूँगा, खासकर भारत देश जैसे उष्णकटिबंधीय और उप उष्णकटिबंधीय इलाकों के लिए। यहाँ मेरे खेत पर अब बहुत सारी खस की घास है जो मैं बेचने और इसके प्रचार प्रसार के लिए काम में लेता हूँ। ढलानों की सुरक्षा का काम अब हो चुका है। अब मैं खस की घास उसको बढ़ाने और बेचने के लिए लगाता हूँ। मिट्टी को शीघ्र कार्बन लौटाना अति आवश्यक है और खस की घास ये करने के लिए एक अच्छा साथी है।